Paytm और PhonePe तो आप यूज़ करते ही होंगे किसी ना किसी पर्पस के लिए, लेकिन आपसे इस वीडियो में एक क्वेश्चन पूछने वाला हूं। वीडियो के एंड में आप डिसाइड करके आराम से बिल्कुल उसका जवाब दे सकते हैं कि दोनों में से आप ज़्यादा प्रेफरेंस किसको देते हैं। So hello everyone, this is Mohit Prithiani and welcome to our channel Mr LazyTech. इस वीडियो में हम कंपेयर करने वाले हैं कुछ फीचर्स जो Paytm में है और जो PhonePe में है, दोनों को हम कंपेयर करेंगे, देखेंगे ज़्यादा फीचर्स आपको ज़्यादा किसमें आपको बेटर मिलने वाले हैं। और साथ ही में PhonePe ने थोड़े दिन पहले ही क्या किया था एग्जैक्टली, अगर आप mobile recharge करते हैं फिफ्टी रुपीज़ से ऊपर तो आपको Processing Fees देनी पड़ेगी PhonePe पे, जो कि काफ़ी लोगों ने ट्वीट्स किए, कमेंट्स किए सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे कि ऐसा नहीं करना चाहिए था PhonePe पे, लेकिन उन्होंने कर दिया है, प्रोसेसिंग फीस इंप्लीमेंट कर दी है। बाकी भी हम फीचर्स एक्जैक्टली कंपेयर करेंगे और वीडियो के एंड में आप आराम से डिसाइड करके जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आप दोनों में से किसको ज़्यादा प्रेफर करते हैं। So hope you like this one, and if you are new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible so we can make more good stuff for you all. So let's get started. So यहाँ पे आपको दोनों ही एप्लीकेशंस मिल जाएंगी, Paytm और PhonePe, एंड यूजर इंटरफेस दोनों का ही अच्छा दिया गया है, यूज़ करने में ऐसे दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन पर्सनली Paytm में भी थोड़े टाइम पहले नया update आया जिसमें आपको ज़्यादा एनहांसमेंट मिलेगी। अगर आपको और भी डिटेलिंग चेक करनी है इसके update के बारे में तो ऊपर आई बटन में क्लिक करके चेक करके देख सकते हैं। अब हम करेंगे दोनों में recharge. दोनों में मैं थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ का recharge करता हूँ। Paytm में आपको सिंपली थ्री नाइन्टी नाइन रुपीज़ ही पे करना है, लेकिन PhonePe में यहाँ पे आप देख सकते हैं आपको फोर जीरो वन रुपीज़ का ऑप्शन दिखा रहा है। अगर हम डिटेलिंग चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको Processing Fees लगी गई है, जो एक्स्ट्रा पेमेंट ले रहा है PhonePe as compare to Paytm. And Paytm में आपको एक्स्ट्रा कैशबैक ऑफर्स भी मिल जाएंगे, उनको भी आप यूटिलाइज कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से, भी एक प्लस पॉइंट है। एंड अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको टिकट बुकिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आप train tickets, flight tickets book कर सकते हैं। PhonePe में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन का इंटीग्रेशन दिया गया है, लेकिन Paytm में आपको इंटीग्रेटेड सिस्टम मिल जाएगा, जिससे आप directly flight tickets, train tickets book कर सकते हैं, जिससे आपको बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा। बट PhonePe में आपको रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा थर्ड पार्टी एप्लीकेशन में, जो कि मेरे हिसाब से इतना अच्छा खासा यूजर इंटरफेस नहीं प्रोवाइड करता, आपको ज़्यादा फील बेटर नहीं होने वाला है as compare to Paytm. Paytm में आपको डायरेक्टली बुकिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, जो कि एक अच्छी बात है। आप PhonePe में देख सकते हैं बहुत सारे आपको थर्ड पार्टी एप्लीकेशन मिल जाएंगे, जो कि आपको रिडायरेक्ट कर देंगे दूसरी एप्लीकेशन में। एंड Paytm में एक और प्लस पॉइंट ये है कि इसमें आपको मिल जाएगा Paytm मॉल का ऑप्शन, जिसके थ्रू आप शॉपिंग कर सकते हैं कोई सी भी कैटेगरीज में। अगर आपको क्लोथिंग परचेस करनी है, इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स परचेस करने हैं, यहाँ पे आपको बिल्कुल मल्टीपल ऑप्शंस मिल जाएंगे। आप अच्छे तरीके से एक्सप्लोर करके वन स्पॉट एप्लीकेशन में ही आप सारी की सारी चीज़ें परचेस कर सकते हैं। साथ ही में आप कैशबैक रिवॉर्ड्स भी अर्न कर सकते हैं, आपको काफ़ी आपको ऑफर्स देखने को मिल जाएंगे Paytm मॉल में। एंड यहाँ पे भी आपको PhonePe में देखेंगे तो आपको मिल जाएंगे अलग अलग कैटेगरी जिसके थ्रू आप शॉपिंग कर सकते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा ऑप्शंस नहीं मिलने वाले हैं एज कंपेयर टू Paytm. इसमें आपको कैशबैक जो रिवॉर्ड्स है वो भी आपको कम मिलेंगे, लेकिन जो आपको बेटर एक्सपीरियंस मिलेगा शॉपिंग का भी वो भी आपको ज़्यादा बेटर मिलेगा Paytm मॉल में as compare to PhonePe. So आप डेफिनेटली Paytm को शॉपिंग के लिए भी कंसिडरेशन में रख सकते हैं।
एंड अगर हम यहाँ पर देखेंगे तो लोन्स एंड क्रेडिट कार्ड्स में आपको फ्री क्रेडिट स्कोर भी आप चेक कर सकते हैं डायरेक्टली Paytm में, ताकि आपको लोन अप्लाई करना आसान हो जाए। साथ ही में आपको Paytm में थर्टी डेज तक का आपको इंटरेस्ट फ्री लोन भी मिल सकता है। पोस्ट पेड ऑप्शन भी मिल जाएगा, अगर आप इस महीने खर्चा करेंगे तो अगले महीने आप पेमेंट कर सकते हैं Paytm के थ्रू। इतने ज़्यादा ऑप्शन आपको मिसिंग है PhonePe में, Paytm में आपको ज़्यादा ऑप्शन मिलेंगे। इसमें आपको सेविंग बैंक अकाउंट का ऑप्शन भी मिल जाएगा, सेविंग बैंक अकाउंट भी आप ओपन कर सकते हैं Paytm में, ये भी एक प्लस पॉइंट है। एंड यहाँ पे अगर हम जाएंगे इंश्योरेंस पे तो यहाँ पे आपको कार इंश्योरेंस, बाइक इंश्योरेंस, साथ में आपको हेल्थ इंश्योरेंस दोनों में ही आपको देखने को मिल जाएंगे। लेकिन आपको जो ज़्यादा ऑप्शंस मिलेंगे, ज़्यादा आपको जो कंपनीज का एक्सप्लोरेशन मिलेगा वो आपको Paytm में ज़्यादा मिलेगा एज कंपेयर टू PhonePe. लेकिन दोनों में ही आप डायरेक्टली दोनों से ही आप बिल्कुल अच्छे से हेल्थ इंश्योरेंस और कोई से भी इंश्योरेंस आप परचेज कर सकते हैं अपने कन्वीनियंस के हिसाब से। एंड अगर हम यहाँ पे देखेंगे तो ग्रो योर वेल्थ ऑप्शन दिया गया है, जिसमें आप आईपीओस में इन्वेस्ट कर सकते हैं, म्यूचुअल फंड्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं। काफ़ी आपको मल्टीपल इन्वेस्टमेंट के ऑप्शन मिल जाएंगे दोनों ही एप्लीकेशन में। लेकिन Paytm में आपको ज़्यादा बेटर ऑप्शन मिलने वाले हैं, आपको ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी। आपका जो मनी है उसको आपको कहाँ इन्वेस्ट करना है वो आपको ज़्यादा बेटर ऑप्शन मिल जाएंगे Paytm में एज कंपेयर टू PhonePe. तो दोनों में ही आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन आपको ज़्यादा बेटर ऑप्शन मिल जाएंगे Paytm में। एंड अगर हम वॉलेट्स में जाएंगे, जिसके लिए मेनली Paytm बना गया था, उसमें आप वॉलेट्स में आप अगर जाएंगे तो ऐड मनी कर सकते हैं, बहुत सारे आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे, आप ट्रांसफर कर सकते हैं, उसको आप कैश वाउचर्स में आप रिडीम कर सकते हैं, बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाएंगे, मल्टीपल ऑप्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे Paytm में। एंड अगर हम यहाँ पर देखेंगे PhonePe में तो सिंपली यहाँ पे आप टॉपअप कर सकते हैं PhonePe में। एंड ऐसे आपको मल्टीपल ऑप्शन नहीं मिलने वाले हैं, लेकिन अगर आपको यूटिलाइज करना है अपने मनी को अलग अलग तरीके से तो आप डेफिनेटली Paytm को यूज़ कर सकते हैं एज कंपेयर टू PhonePe. सो यहाँ पे आपको ये सब डिफरेंसेस देखने को मिल जाएंगे। सो यहाँ पे हमने सारे के सारे अच्छे से बिल्कुल comparison करके देख लिया है और आप देख सकते हैं कि साफ साफ आपको जो यूजर इंटरफेस का स्मूथनेस है वो आपको जो एप्लीकेशन का सपोर्ट दिया गया है, इंटीग्रेटेड एप्लीकेशन दी गई है। और मेन जो चीज़ है जो कि आपको Processing Fees नहीं लगने वाली है Paytm में mobile recharge पे भी, जो कि आपको लगने वाली है PhonePe पे। सो काफ़ी आप देख सकते हैं कि स्पेसिफिकेशंस मामले में, फीचर्स के मामले में, यूआई के मामले में हर कदम में थोड़ा बहुत आगे है Paytm as compare to PhonePe. So मैंने आपको सारे के सारे डिफरेंसेस बता दिए, अब आप डिसाइड करके बिल्कुल बता सकते हैं कि आप दोनों में से किसको ज़्यादा प्रेफर करते हैं। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। So this was all about the comparison between some features of the Paytm with the some features of PhonePe. Hope you like this one, and as I told you, if you're new to our channel, kindly subscribe our channel, hit the like button, comment, share as much as possible so we can make more good stuff for you all. So thank you for watching this one and see you in the next video. Thank you.